वेल Randy Orton की इंटरव्यू की बातें सुनकर ना उनके लिए रिस्पेक्ट और भी ज़्यादा बढ़ जाती है। वेल तो hey guys welcome to the my channel my name is Pankaj. तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सम इंटरेस्टिंग Wrestling न्यूज़ के बारे में, क्योंकि तुम सभी जानते हो जब इंटरेस्टिंग Wrestling न्यूज़ होती है तभी मैं Wrestling न्यूज़ के बारे में बात करता हूँ। सो now let's start करते हैं वीडियो को। वेल, तो फर्स्ट न्यूज़ की तरफ चलते हैं। वेल फर्स्ट न्यूज़ जो कि बहुत ही इंटरेस्टिंग एंड बहुत ही अच्छी खासी न्यूज़ आ रही है। वेल, तो ये न्यूज़ ट्विटर की है एंड यहाँ ट्विटर पर हमें देखने को मिला जब CMpunk को किसी फैन ने पूछा if you a wrestling promotion offered you a back stage role as a creative director would you take the offer. So मतलब इसमें ये पूछ रहे थे कि अगर तुम्हें बैक स्टेज रोल मिलता है क्रिएटिव डायरेक्शन के लिए तो क्या वो तुम लोगे। तो यहाँ पे CMpunk का रिप्लाई आता है उस फैन के ऊपर, तो वहाँ पे वो कहते हैं कि I would listen, मतलब ये मैं सुनूंगा, मैं ज़रूर सुनूंगा। तो ये थिंग हमें देखने को मिली। सो यहाँ से हमें क्या हिंट मिलता है CMpunk की तरफ से, क्या वो फ्यूचर में हमें कभी क्रिएटिव रोल करते हुए दिखाई देंगे या फिर कोई बैक स्टेज में क्रिएटिव क्रिएटिव डिसीजन या फिर हमें क्रिएटिव डायरेक्टर बनते हुए दिखाई दे सकते हैं। एंड यहाँ से CMpunk का हमें डिसीजन बहुत ही अच्छा खासा देखने को मिल सकता है। वेल क्रिएटिव डायरेक्शन जो कि अगर CMpunk संभालते हैं तो मे बी बहुत ही इंटरेस्टिंग होगा। एंड ये देखना इंटरेस्टिंग रहेगा कि वो किस Wrestling प्रमोशन का क्रिएटिव डायरेक्शन संभालते हैं, AEW या फिर WWE या फिर किसी और प्रमोशन का। सो देखना इंटरेस्टिंग रहेगा कि CMpunk क्या फ्यूचर लेते हैं, क्या वो Wrestling भी करते हैं या फिर नहीं करते हैं। एंड ये सब तो मतलब बहुत सारे सवाल सवाल जो कि जुड़े रहते हैं CMpunk की तरफ से। सो देखना इंटरेस्टिंग रहेगा कि CMpunk फ्यूचर में करते क्या है, कभी वो डायरेक्शन क्रिएटिव डायरेक्शन के लिए जाते हैं या फिर Wrestling डायरेक्शन के लिए जाते हैं। सो देखना इंटरेस्टिंग रहेगा। एंड नेक्स्ट वन थिंग की तरफ चलते हैं। वेल नेक्स्ट वन न्यूज जो कि हमें Randy Orton की तरफ से आ रही है, the wiper Randy Orton की तरफ से। वेल तो जब the wiper Randy Orton को द कर्ट एंगल शो में जब एक बार पूछा गया कि क्या तुम हॉलीवुड में जाना पसंद करोगे और बहुत सारे फैंस तुम्हारी डिमांड भी करते हैं कि हम हॉलीवुड में Randy Orton को देखना चाहते हैं, सो उसमें जो कि Randy Orton ने इसका रिप्लाई दिया, इसका जवाब दिया उन्होंने। एंड Randy Orton ने कहा कि मैं हमेशा से ही Wrestling से ही फेमस हुआ हूँ, Wrestling से ही मैं प्रसिद्ध हुआ हूँ एंड Wrestling से ही जो है मैं मुझे सब जानते हैं। And I don't think so कि मैं हॉलीवुड में जा सकता हूँ, क्योंकि मेरे साथ के जितने भी सुपरस्टार थे, कुछ कुछ ऐसे सुपरस्टार थे जो कि हॉलीवुड में चले चुके हैं एंड वो Wrestling पे उतना प्रायोरिटी नहीं देते। बट मैं अपनी लाइफ में जब भी जब तक मैं Wrestling कर सकता हूँ तब तक मैं Wrestling करूँगा और तब तक मैं Wrestling को ही टाइम दूंगा, तब तक मैं WWE को ही टाइम देना चाहता हूँ। एंड अगर मुझे लगेगा कि अगर मैं Wrestling नहीं कर पा रहा हूँ तब मैं जाके जो कि हॉलीवुड का रुख अपनाऊंगा, नहीं तो मैं जब तक मेरा हो सकेगा तब तक मैं WWE के अंदर एंड Wrestling के अंदर रहूँगा, क्योंकि मुझे Wrestling पसंद है। इसीलिए वो बोलते हैं कि जितना समय मुझे हो सकता है वो मैं Wrestling में ही देना चाहूँगा, क्योंकि मेरे साथ के जितने की जैसे कि जॉन सीना हो गए, जैसे कि उनके दोस्त बटिस्टा हो गए, मतलब ऐसे ऐसे सुपरस्टार्स हॉलीवुड में जा चुके हैं, तो वो अभी तक अभी फिलहाल तो नहीं जाना चाहते हैं एंड फ्यूचर में मे भी देखते हैं वो जाते कि नहीं जाते हैं। सो इसके ऊपर आपको क्या लगता है, क्या वो जाएंगे हॉलीवुड में? तो मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना। वेल नेक्स्ट वन थिंग की तरफ चलते हैं। वेल नेक्स्ट वन थिंग जो कि हमें smackdown की तरफ से आ रही है, जो कि smackdown में हमें जो कि अगला smackdown जो देखने को मिलेगा अगले फ्राइडे को, वो smackdown का जो थीम है, हमें जो लोगो देखने को मिला है वो पुराने टाइप का जो कि 1999 की या 2000 के टाइम का लोगो देखने को मिल रहा है, जो कि सबसे इंटरेस्टिंग थिंग हमें यहाँ पे देखने को मिलने वाला है। एंड मे बी हो सकता है स्टेज भी हमें वैसा देखने को मिले, मे बी हो सकता है वैसा एरिना में जो कि अगले smackdown में देखने को मिले। सो यहाँ पे इंटरेस्टिंग होगा देखना। तो इस smackdown में हमें ऐसी क्या थिंग देखने को मिल सकती है कि इसको इतना स्पेशल दिखाया जा रहा है और पुराना लोगो लाया जा रहा है? क्या ये एक smackdown के लिए है या फिर ये हमेशा के लिए है? तो मैं आपको बता दूं ये सिर्फ एक smackdown के लिए होने वाला है। और यहाँ पे मुझे लगता है कि यहाँ पे लेजेंड्स लोग आ सकते हैं, वुड बी या पॉसिबल, या फिर हो सकता है कि हमें यहाँ पे एज सुपरस्टार देखने को मिले जो कि हो सकता है किसी राइवलरी के लिए आए, एंड होप हो सकता है कि ये रोमन रेंस को चैलेंज भी कर सकता है, ऐसा कुछ हमें थिंग देखने को मिल सकता है। तो ये सारी पॉसिबिलिटीज़ है जो कि हमें smackdown में देखने को मिल सकती है। और ये जो smackdown का जो लोगो और ये सब थीम चेंज किया गया है वो सिर्फ एक ही smackdown के लिए चेंज किया गया है। सो देखना इंटरेस्टिंग रहेगा कि क्या होता है क्या नहीं होता है smackdown में। सो आपका क्या ओपिनियन है smackdown में हमें क्या देखने को मिल सकता है वो मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। एंड अगर आपको ये इंटरेस्टिंग न्यूज़ पसंद आई एंड अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो यार कमेंट सेक्शन में बताओ कैसा लगा। एंड अगर फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। And like dislike share subscribe जो भी करना है कर सकते हो। सो फिर बाय।
All of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.